इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे YouTube channel Legalization_Sir में। सो फ्रेंड, आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं भारतीय साक्ष्य अधिनियम से रिलेटेड कुछ MCQ के बारे में, और ये हमारा पार्ट नाइन है। इसके पहले हमने आठ पार्ट कवर कर लिए हैं। यदि आपने नहीं देखे तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक मिल जाएगी जहाँ पे आप जाके सारे MCQ पार्ट कवर कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो सबसे पहले बात करें जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है पार्ट नाइन का, तो यहाँ पे सब किसी मूल दस्तावेज से बनाई गई फोटो प्रतियां, अर्थात कोई मूल दस्तावेज है, ठीक है ना, तो उससे कोई फोटो प्रतियां बनाई गई है तो क्या है? प्राथमिक साक्ष्य है, द्वितीयक साक्ष्य है, अनुसृत साक्ष्य है, या उपरोक्त में से कोई नहीं है। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे आपका जो सही आंसर है वो होगा बी नंबर, अर्थात जो यदि किसी मूल दस्तावेज से कोई फोटो की प्रतियां बनाई गई है तो क्या कहलाएगा? वो द्वितीयक साक्ष्य कहलाएगा, सेकेंडरी एविडेंस कहलाएगा। और यदि आपको मेरे लेक्चर से रिलेटेड कोई डाउट है या फिर आपकी कोई क्वेरी है तो वह आप इस इंस्टाग्राम अकाउंट पे मैसेज कर सकते हैं, यदि जो भी आपका डाउट हो सारे डाउट आपका क्लियर किया जाएगा। उसके बाद देखते हैं सेकंड क्वेश्चन, धारा तिरसठ में कितने प्रकार के द्वितीयक साक्ष्य का उल्लेख किया गया है? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, और काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। तो धारा तिरसठ में है Evidence Act के कितने प्रकार के द्वितीयक साक्ष्य का उल्लेख किया गया है? दो प्रकार, तीन प्रकार, पांच प्रकार या छह प्रकार के। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे आपका जो सही आंसर है वो होगा सी नंबर का, अर्थात पांच प्रकार के द्वितीयक साक्ष्य का उल्लेख किया गया है सेक्शन 63 ऑफ Evidence Act में। उसके बाद है थर्ड क्वेश्चन, जहां कोई मूल दस्तावेज कई मूल प्रतियों में निष्पादित की गई, की गई है, ठीक है, अर्थात कोई मूल दस्तावेज है और कई मूल प्रतियों में ओरिजिनल फॉर्म में क्या किया गया है, एग्जीक्यूट किया गया है, वहां पर हर एक मूल प्रति उस दस्तावेज का प्राथमिक साक्ष्य है, या हर एक मूल प्रति उस दस्तावेज का प्राथमिक साक्ष्य नहीं है, या हर एक प्रतिलेख द्वितीयक साक्ष्य है, या केवल एक मुख्य प्रति प्राथमिक जबकि अन्य द्वितीयक साक्ष्य है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे आपका जो सही आंसर है वो होगा ए नंबर, अर्थात हर एक मूल प्रति, जितनी भी मूल प्रतियों में निष्पादित की गई है सारी जो दस्तावेज हैं वो क्या कहलाएंगी? वो प्राथमिक साक्ष्य कहलाएंगी। अर्थात इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर। उसके बाद है फोर्थ क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा प्राथमिक साक्ष्य है? मूल मेडिकल प्रमाण पत्र से तैयार की गई प्रति, कमिश्नर ने रिपोर्ट तैयार कर उस पर हस्ताक्षर किए, या वसीयत की छायापत्र, या एक फोटोग्राफ को दूसरी फोटोग्राफ से बड़ा करना, ये क्या आ, कौन सा साक्ष्य है प्राथमिक साक्ष्य इनमें से? यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा बी नंबर, अर्थात कमिश्नर ने रिपोर्ट तैयार कर उस पर हस्ताक्षर किए, वो क्या कहलाएगा? वो प्राथमिक साक्ष्य कहलाएगा, क्योंकि स्वयं उसमें क्या किया है, कमिश्नर हस्ताक्षर किया है उस रिपोर्ट को तैयार करके, उसकी कोई फोटोकॉपी नहीं की गई है। उसके बाद है फिफ्थ क्वेश्चन, मूल से बनाई गई या तुलना की गई प्रतियाँ प्राथमिक साक्ष्य है, द्वितीयक साक्ष्य, अग्राह्य साक्ष्य या कोई नहीं। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे आपका जो सही आंसर है वो होगा बी नंबर, अर्थात द्वितीयक साक्ष्य कहलाएगा। यदि कोई ओरिजिनल कॉपी से बनाई गई है, ठीक है ना, उसकी प्रतियाँ बनाई गई है, तो वो क्या कहलाएगा? वो द्वितीयक साक्ष्य के अंतर्गत आएगा। उसके बाद है सिक्स्थ क्वेश्चन, दस्तावेज संबंधित द्वितीयक साक्ष्य निम्न में से किस मामले में नहीं दिया जाएगा? अर्थात जो द्वितीयक साक्ष्य है तो निम्न में से किस मामले में नहीं दिया जाएगा किसी भी दस्तावेज का? जब मूल मित्र के कब्जे में हो, जब मूल एक लोक दस्तावेज के हो। मूल का मतलब क्या होता है कि ओरिजिनल कॉपी, ठीक है, तो जब मूल ऐसा है कि सरलता से स्थानांतरित ना किया जा सके, या जब मूल नष्ट या गुम हो गया हो, तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे आपका जो सही आंसर है वो होगा ए नंबर, अर्थात जब मूल मित्र के कब्जे में हो तब इसका द्वितीय साक्ष्य नहीं दिया जा सकता है। बाकी अदर जो थ्री ऑप्शन है, ठीक है ना, तीन ऑप्शन दिए गए हैं बी सी डी, इसमें क्या किया जा सकता है? द्वितीय साक्ष्य दिया जा सकता है। उसके बाद है सेवंथ क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉनिक अभिलेखों की अंतर्वस्तु किस उपबंध के अनुसार साबित की जाएगी? तो यहाँ पे इस, किस, इसका उपबंध कहाँ पे बताया गया है? Evidence act में इलेक्ट्रॉनिक अभिलेखों की अंतर्वस्तु के बारे में धारा पैंसठ, धारा चौसठ ए, धारा सड़सठ ए या धारा पैंसठ बी। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे आपका जो सही आंसर है वो होगा डी नंबर, अर्थात 65 बी में इलेक्ट्रॉनिक अभिलेखों के अंतर्वस्तु का उपबंध किया गया है उसको साबित करने के बारे में, ठीक है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इलेक्ट्रॉनिक अभिलेख, इलेक्ट्रॉनिक प्रमाणों की ग्राह्यता उपबंधित है धारा पैंसठ, धारा छियासठ या धारा पैंसठ ए या धारा पैंसठ बी। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? डी नंबर, धारा पैंसठ बी में। उसके बाद है साक्ष्य विधि में इलेक्ट्रॉनिक अभिलेखों से संबंधित विषय के बारे में, किससे संबंधित? इलेक्ट्रॉनिक अभिलेखों से विशेष प्रावधान कब जोड़े गए थे? 2000 में, 2003 में, 2005 में या 2008 में? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, इसका ईयर याद करना है आपको। तो यहाँ पे कब जोड़ा गया था इसमें? ए नंबर ऑप्शन सही है, अर्थात सन 2000 में इलेक्ट्रॉनिक अभिलेखों से संबंधित विषय के बारे में विशेष प्रावधान साक्ष्य अधिनियम में जोड़े गए थे।
उसके बाद है टेंथ क्वेश्चन, एक रजिस्ट्री के बिल का निष्पादन सिद्ध करने के लिए, अर्थात कोई रजिस्ट्री के बिल का निष्पादन सिद्ध करना है, ठीक है ना, साबित करना है, उसके लिए कितने आ, कम से कम एक दो अनुप्रमाणिक साक्षी को बुलाना आवश्यक होगा, या कम से कम एक अनुप्रमाणिक साक्षी को बुलाना आवश्यक होगा, या अनुप्रमाणिक साक्षी को बुलाना आवश्यक नहीं है, या रजिस्ट्रार को बुलाना आवश्यक होगा। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? बी नंबर, अर्थात कम से कम एक अनुप्रमाणिक साक्षी को बुलाना आवश्यक होगा यदि किसी रजिस्ट्री के बिल का निष्पादन साबित करना है, ठीक है। उसके बाद है इलेवेंथ क्वेश्चन। इलेवेंथ क्वेश्चन क्या है कि दस्ता कोई दस्तावेज जिसका अनुप्रमाणित होना यानी अटेस्टेड होना, जो अटेस्टेड होता है, ठीक है ना, तो उसका अनुप्रमाणित होना विधि द्वारा अपेक्षित है, अर्थात किसी विधि द्वारा बताया गया कि हाँ उसको अटेस्टेड होना जरूरी है, तो साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत सिद्ध किया जा सकता है। उसको कैसे साबित किया जाएगा? केवल दोनों अनुप्रमाणिक साक्षियों को बुलाकर, कम से कम एक अनुप्रमाणिक साक्षी को बुलाकर, या किसी अन्य व्यक्ति को बुलाकर, या अनुप्रमाणिक साक्षी के वैधानिक उत्तराधिकारी को बुलाकर। यहाँ पर इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे आपका जो सही आंसर है वो होगा बी नंबर, अर्थात कम से कम एक अनुप्रमाणिक साक्षी तो होने ही चाहिए उसको सिद्ध करने के लिए, साबित करने के लिए। उसके बाद है ट्वेल्थ क्वेश्चन, दस्तावेज को साबित करने के लिए कब अनुप्रमाणिक साक्षी को बुलाना आवश्यक नहीं है? तो यहाँ पे जब वह दस्तावेज वसीयत ना हो, जब दस्तावेज तीस वर्ष पुराना हो, ए और बी दोनों सही है, या उपरोक्त सभी गलत है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या है? यहाँ पे आपका जो सही आंसर है वो होगा सी नंबर, अर्थात ए और बी दोनों सही है। अर्थात जब वह दस्तावेज वसीयत ना हो और जबकि दस्तावेज तीस वर्ष पुराना हो, तब अनुप्रमाणिक साक्षी को बुलाना आवश्यक नहीं है। उसके बाद है थर्टीन क्वेश्चन, निम्न में से किस धारा में लोक दस्तावेजों की परिभाषा दी गई है? यानी जो पब्लिक डॉक्यूमेंट होते हैं उसकी परिभाषा Evidence act के किस सेक्शन में बताया गया है? सेक्शन 45, सेक्शन 74, सेक्शन 78 या सेक्शन 42। यहाँ पर इसका सही आंसर क्या होगा? बी नंबर, अर्थात सेक्शन 74 में ऑफ Evidence act में बताया गया है आपको पब्लिक डॉक्यूमेंट, लोक दस्तावेज के बारे में। उसके बाद है फोर्टीन क्वेश्चन, अंकीय हस्ताक्षर के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सुसंगत है? यह कि वह स्वयं न्यायालय के हस्ताक्षर की पहचान करता है, हस्ताक्षर की पहचान कोई अन्य व्यक्ति करता है, न्यायालय यह निर्देशित करता है कि प्रमाणकर्ता प्राधिकारी अंकित चिन्ह प्रमाण पत्र प्रस्तुत करे, या डी नंबर ऐसा अंकित चिन्ह न्यायालय के समक्ष किसी कार्यवाही में ग्राह्य है। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? सी नंबर, अर्थात न्यायालय यह निर्देशित कर सकता है कि प्रमाणकर्ता जो प्राधिकारी होता है यानी डिजिटल सिग्नेचर होता है, ठीक है ना, उसका जो प्रमाणकर्ता प्राधिकारी होता है वो अंकित चिन्ह प्रमाण पत्र क्या करे, प्रस्तुत करे। तो इसका सही आंसर क्या होगा, सी नंबर। उसके बाद है फिफ्टीन क्वेश्चन, लोक दस्तावेज को साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत साबित किया जा सकता है प्रमाणित प्रतिलिपि के द्वारा, मौखिक साक्ष्य द्वारा, प्रमाणित प्रतिलिपि को लिखने वाले साक्ष्य द्वारा या उपरोक्त में से किसी के भी द्वारा। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा, ए नंबर, प्रमाणित प्रतिलिपि द्वारा। निम्न में से कौन से दस्तावेज लोक दस्तावेज हैं? प्रभुता संपन्न प्राधिकारी के द्वारा, शासकीय निकायों के दस्तावेज, अधिकरणों के दस्तावेज या उपरोक्त सभी। यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, डी नंबर, अर्थात उपरोक्त सभी पब्लिक डॉक्यूमेंट्स हैं। तो आई होप आपको ये अच्छा लगा होगा। यदि आपको ये अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you so much for watching Legalization Sir.